हेलो फ्रेंड्स, फिर से एक नई रेसिपी के संग आप सबका मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं फूलगोभी का ऐसा एक रेसिपी लाई हूँ, फूलगोभी रोस्ट का, जिसको देख के मुंह में पानी आ जाएगा। बिना प्याज लहसुन के बहुत ही शुद्ध तरीके से मैंने ये रेसिपी बनाया है। आप इसको रोटी, चावल, फ्राइड राइस, पराठा सबके संग खा सकते हो और व्रत में भी इसको बना के खा सकते हो। आशा करती हूँ ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगा। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल में नए हो और आज का मेरा ये रेसिपी आप सबको अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चले दोस्तों, रेसिपी को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक बड़ा सा फूलगोभी को इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिए हैं। अभी ये फूलगोभी को मैंने पहले से धो के साफ़ कर लिए थे, इसको दोबारा मैं धोऊंगी। तो इसके लिए गैस में मैं पहले से दो कप जितना पानी थोड़ा गर्म होने के लिए छोड़ दिए थे। पानी गर्म हो जाने के बाद मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दी हूँ और जो कटे हुए फूलगोभी था उसको ये गर्म पानी में डाल देंगे और अच्छे से इसको डुबो देंगे और तीन से चार मिनट इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। इससे क्या होगा, फूलगोभी के अंदर कोई कीड़ा रहता है वो भी निकल जाएगा और फूलगोभी का जो अलग सा स्मेल रहता है वो भी चला जाएगा। तो देखो, पानी से सारा फूलगोभी को मैंने निकाल लिए है। एक चीज़ ध्यान रखना दोस्तों, फूलगोभी को उबालना नहीं है पानी के साथ, खाली गर्म पानी में इसको धोना है। तो मैंने यहाँ पे गैस में एक पैन चढ़ा दी हूँ। पैन में आधा कप जितना रिफाइंड ऑयल डाल दी हूँ। अभी जो फूलगोभी को पानी से निकाल के रखे थे, फूलगोभी को इसमें डाल देंगे और मीडियम फ्लेम में इसको थोड़ा तीन से चार मिनट फ्राई कर लेंगे। उलट पलट के सारे फूलगोभी को फ्राई कर लेंगे। इसको ज़्यादा भी फ्राई करना नहीं है, इसमें थोड़ा सा मैंने हल्दी डाल दिए है ताकि अच्छा सा कलर आए, दिखने में अच्छा लगे। तो इसको फिफ्टी परसेंट फ्राई करना है, ज़्यादा फ्राई करके बॉईल करना नहीं है, नहीं तो फूलगोभी जो है गल जाएगा, टूट जाएगा। तो फूलगोभी मेरा दो से तीन मिनट के बाद देखो फ्राई हो गया है। इसको अभी मैं तेल से निकाल लेती हूँ। फूल गोभी को सारे निकालने के बाद मैंने दूसरे एक बॉल ले लिया है। इसमें मज़ेदार सा एक फूल गोभी का मसाला रेडी करेंगे। इसके लिए दो बड़े चम्मच मैंने खट्टा दही ले लिए हूँ। दही ज़्यादा खट्टा नहीं है। अभी इसमें कुछ मसाला डालेंगे। वन टेबलस्पून जितना धनिया पाउडर, हाफ टेबलस्पून जितना जीरा पाउडर, हाफ टेबलस्पून जितना हल्दी, कश्मीरी रेड चिली पाउडर और तीखा रेड चिली पाउडर। थोड़ा सा इसमें कसूरी मेथी डाल देंगे और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। इसमें मैं एक चम्मच भर के चीनी भी डाली हूँ। इसका सीक्रेट मैं बाद में बताऊंगी कि चीनी डालने से क्या होता है। सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जो फूल गोभी को फ्राई करके रखे थे उसी में ये सारे मसाले डाल देंगे। दोस्तों, आज का ये रेसिपी बहुत ही मज़ेदार और डिलीशियस होने वाला है। पूरा रेसिपी को आप देखते रहना। तो यहाँ पे मैंने वन टेबलस्पून जितना काजू और वन टेबलस्पून जितना मगज को थोड़ा पानी डाल के पेस्ट कर लिए थे, उसको भी डाल देंगे। आपके पास मगज ना हो तो आप खसखस यानी पॉपी सीड्स भी डाल सकते हो। सबको अच्छे से मिक्स करके जैसे चिकन का मैरिनेट करते हैं ना, उसी तरह मैरिनेट कर लेंगे फूल गोभी को मसाले के संग।
दोबारा उसी पैन में मैं थोड़ा सा और एक चम्मच भर के तेल डाल देंगे। इसमें तेल जब गर्म हो जाए, मैं कुछ खड़े मसाले जैसे दो लौंग, एक इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा, थोड़ा सा काला मिर्ची और क्वार्टर चम्मच जितना शाही जीरा डाल देंगे। सबको एक मिनट अच्छे से मीडियम फ्लेम में फ्राई कर लेंगे। आपके पास शाही जीरा ना हो तो आप नॉर्मल जीरा भी डाल सकते हो। मैंने यहाँ पे बड़ा सा एक चम्मच भर के अदरक का पेस्ट डाल दी हूँ। दोस्तों, यहाँ पे प्याज लहसुन का यूज़ मैंने नहीं किया है, आप देख सकते हो। एक मिनट के लिए अदरक को भी मैं भून लूँगी और जो फूल गोभी को मैरिनेट करके रखे थे मसाले के साथ, सबको मैं इस तेल में डाल देंगे और हाई फ्लेम में अभी स्टेज में इसको अच्छे से पका लेंगे। दोस्तों, यहाँ पे हाई फ्लेम में ही पकाना है क्योंकि दही को मैंने पहले से मसाले के संग मैरिनेट किए थे। इसको अभी अगर आप मीडियम फ्लेम में या लो फ्लेम में पकाओगे तो दही फट जाएगा, तो इसीलिए इसको हाई फ्लेम में दो मिनट अच्छे से मिक्स करके पका लेंगे। अभी यहाँ पे मैं जो मसाला पेस्ट करके रखे थे उसी में थोड़ा पानी डाल के मसाला को भी धो के पानी सारा इसमें डाल देंगे। सबको अच्छे से अभी मीडियम फ्लेम कर देंगे और अच्छे से मिक्स करते हुए इसको पका लेंगे। अभी यहाँ पे मैं थोड़ा सा आधा चम्मच जितना गरम मसाला दे देंगे और थोड़ा ज़्यादा स्पाइसी चटपटा बनाने के लिए आधा चम्मच जितना चाट मसाला डाल देंगे। सबको फिर से मिला देंगे और एकदम मीडियम फ्लेम में इसको ढक देंगे, ढक के इसको पका लेंगे। इससे क्या होगा, फूलगोभी अच्छे से सॉफ्ट और नरम भी हो जाएगा और मसाला भी अच्छे से भून जाएगा। दो से तीन मिनट बाद मैं फिर से ढक्कन खोल के इसको थोड़ा चेक कर लेती हूँ। थोड़ा नीचे से इसको चला लेंगे। दोस्तों, पहले मैंने जो चीनी डाले थे ना मैरिनेट के टाइम, इसके कारण ये ग्रेवी का जो मसाला है ये नीचे में कभी चिपकेगा नहीं। आप ट्राई करके देख सकते हो ये टिप्स। दोबारा इसको ढक देंगे दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में और अच्छे से पका लेंगे। दो से तीन मिनट के बाद मैं इसको फिर से ढक्कन खोल लेती हूँ और देख लेती हूँ कैसा हुआ है। तो दोस्तों देख सकते हो ऊपर में जो है तेल पूरा तैरने लगा है, सारा तेल ऊपर में आ गया है, मसाला भी अच्छे से पक गया है और फूलगोभी जो है वो भी अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। देख सकते हो दोस्तों, इसमें जो काजू डाले थे, दही डाले थे, इसके बाद भी ये मसाला नीचे एकदम भी चिपकेगा नहीं। मैं आपको एक फूलगोभी उठा के दिखाती हूँ कितना अच्छे से ये बॉयल हो गया है, सॉफ्ट हो गया है। तो फिर से इसको अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। दोस्तों यहाँ पे मैंने प्याज लहसुन का यूज़ नहीं किया है, इसीलिए मैंने यहाँ पे एक चम्मच घी दे देंगे, देसी घी। ये मेरा घर पे बनाया हुआ घी है। इस घी का रेसिपी आप मेरे चैनल में जाके देख सकते हो। तो दोस्तों घी देने से इसका स्मेल बहुत ही अच्छा आएगा, फ्लेवर भी बहुत अच्छा आएगा। सबको अच्छे से फूल गोभी के संग मिला देंगे तो मेरा यहाँ पे फूल गोभी का रेसिपी बन गया है। अभी इसको मैं गैस का फ्लेम ऑफ करके दो से तीन मिनट स्टैंडिंग टाइम में रख देंगे। दो से तीन मिनट के बाद यहाँ पे मैं एक बॉल ले ली हूँ, सर्विंग बॉल में मैं फूलगोभी को सर्व कर लेंगे। तो मेरा बन के रेडी हो गया है Fulkopi roast.
दोस्तों, ये बंगाली का, बंगाल का एक बहुत ही ट्रेडिशनल डिश है। हर त्यौहार में, पूजा पार्वण में इसको ज़रूर बनाया जाता है बंगाल में। आप लोग भी इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना। ये खाने में भी जितना डिलीशियस है, देखने में भी बहुत ही सुंदर है। बिना प्याज लहसुन के और बिना टमाटर के इतना सुंदर फूलगोभी का सब्ज़ी बन के रेडी होता है। आप लोग अगर घर पे बनाओगे तो भी पता चलेगा, इतना प्यारा टेस्टी है और डिलीशियस है। तो दोस्तों, मेरा आज का रेसिपी कैसा लगा ज़रूर कमेंट में बताना। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर रेसिपी अच्छा लगे हो सच में तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन को भी दबाना और ऑल नोटिफिकेशन को चालू करना ताकि हर नोटिफिकेशन मिल जाए।
तो दोस्तों, ऐसे ही मिलते रहेंगे नए नए वीडियो के संग। Bye bye, take care.